गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज गणित पढ़ने का दिन है और आज हम सीखेंगे उधार वाले घटाव।
बच्चों, इस प्लेट में कुछ राजमा के दाने हैं। चलो इनको गिनते हैं और गिन कर देखते हैं ये कितने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस। ये हुए इकतीस दाने। अब बच्चों, हम इसमें से तेरह दाने उठाकर इस कटोरी में डाल देते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। अब बच्चों, शुरू में हमने इस प्लेट में इकतीस दाने लिए थे, फिर इसमें से हमने तेरह दाने इसमें डाल दिए। अब हमने ये देखना है कि अब इस प्लेट में कितने दाने बचे हैं। चलो गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह। अब हमारे पास बचे हैं अठारह दाने। बच्चों, आपने देखा कि शुरू में इस प्लेट में इकतीस दाने थे। इकतीस में से तेरह दाने हमने इस कटोरी में डाल दिए और फिर इस प्लेट में हमारे पास बचे अठारह दाने। बच्चों, अब इन्हीं संख्याओं को हम ऊपर नीचे लिखकर घटा करके देखते हैं। अब आप देखेंगे कि ऊपर वाली संख्या में यानी कि इकतीस में एक इकाई और तीन दहाई है और तेरह में तीन इकाई और एक दहाई है। बच्चों, अब देखेंगे कि ऊपर एक है और नीचे संख्या तीन है। अब हम एक में से तीन नहीं घटा सकते, तो ये एक है, ये जाएगा अपने पड़ोसी के पास इससे उधार लेने। तो यहाँ पर तीन दहाई है, यहाँ से हम एक दहाई इकाई के पास ले आएँगे। तो यहाँ पर हो गई एक इकाई और एक दहाई, यानी कि ग्यारह इकाइयाँ। तो यहाँ पर हम लिख देंगे ग्यारह और यहाँ पर हमारे पास बची हैं दो इकाइयाँ, तो तीन को काट कर हम यहाँ पर लिख देंगे दो। तो बच्चों, अब हम ग्यारह में से तीन आसानी से घटा सकते हैं। एक, दो, तीन। अब हमारे पास गिनते हैं कितने बचे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। अब दहाई में देखेंगे, ऊपर दो दहाई है और नीचे एक है। दो दहाई में से हम एक दहाई घटा देंगे तो यहाँ पर बचेगा एक। जैसा कि बच्चों हमने देखा कि प्लेट में रखी राजमा के दानों में इकतीस दानों में से तेरह दाने घटाने पर हमारे पास प्लेट में अठारह दाने बचे थे। इसी तरह यहाँ पर भी इकतीस में से तेरह घटाने पर हमारे पास अठारह बचा है। बच्चों, चलो एक और उदाहरण करके देखते हैं। अब इस प्लेट में फिर से कुछ दाने रखे हैं। इन दानों को गिन कर देखते हैं कि ये कितने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस। तो, तो बच्चों, अब हमारे पास इस प्लेट में कुल कितने दाने हैं? तेईस। अब हम फिर से कुछ दाने इस कटोरी में रखते हैं। तेईस में से हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह। अठारह दाने मैंने इस कटोरी में रख दिए हैं। तो बच्चों, अब हमें इस प्लेट के दाने गिनकर पता लगाना है कि इस प्लेट में कितने दाने बचे हैं। चलो गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तेईस में से अठारह दाने इस कटोरी में डालने पर हमारे पास प्लेट में पाँच दाने बचे हैं।
बच्चों, अब इन्हीं संख्याओं को मैंने इकाई और दहाई में लिख लिया है। अब देखो, तेईस में दो दहाई और तीन इकाइयां हैं और अठारह में एक दहाई और आठ इकाइयां हैं। बच्चों, यहाँ पर ऊपर तीन इकाइयां हैं और नीचे आठ इकाइयां हैं, तो तीन में से हम आठ नहीं घटा सकते, इसलिए जो ये तीन है दो से उधार मांगने जाता है, तो दो इसको अपनी एक दहाई दे देता है, तो यहाँ पर हो जाती हैं तीन इकाइयां और एक दहाई जब मिलकर बनती हैं तेरह, तो यहाँ पर बचती है एक दहाई। तो यहाँ पर बची बच्चों, इसको काट कर हम लिखेंगे एक, और यहाँ पर कितनी हो गई हमारे पास तेरह। बच्चों, एक दहाई का मतलब होता है दस इकाइयां। अब हमारे पास तेरह इकाइयां ऊपर हो गई और नीचे आठ है। तेरह में से हम आठ घटाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। बच्चों, ये आठ इकाइयां हमने यहाँ से हटा दी हैं। तो चलो देखते हैं अब हमारे पास कितनी इकाइयां बची हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो यहाँ पर हम लिख देंगे पाँच। अब हमारे पास दहाई में एक दहाई ऊपर है और एक दहाई नीचे है। एक दहाई से एक दहाई घटा देने पर हमारे पास यहाँ पर बचेगी जीरो।
आज हमने हासिल वाले घटा के सवाल गतिविधि और उदाहरणों द्वारा सीखे। उम्मीद है आपको समझ आ गए होंगे। अगर कुछ डाउट रहता है तो आप वीडियो को दोबारा देख सकते हैं।